हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ Ritu और आप सभी का स्वागत है indian CookingChannel RituRaoMyRecipes में। और आज मैं आपके साथ में शेयर कर रही हूँ बहुत ही टेस्टी सी jeera papdi की रेसिपी और ये इतनी खस्ता बनी है और बहुत ही अच्छी कुरकुरी सी बनी है, तो ये बहुत टेस्टी बनी है। ये tea time snack के तौर पे भी आप यूज़ कर सकते हैं और इसे आप बना सकते हैं festival में भी। और ये बहुत ही टेस्टी बनती हैं और बहुत कम इंग्रेडिएंट के साथ बनती हैं। साथ में इसे आप लंबे समय तक स्टोर भी करके रख सकते हैं। इतनी टेस्टी बनी है ये रेसिपी। तो ऐसे ही इंटरेस्टिंग रेसिपीज़ देखने के लिए मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन की बेल प्रेस करें ताकि मेरी यह भी वीडियोस आपको मिलती रहे और ऐसी ही वीडियोस आपको हफ्ते में दो बार मिलेगी। तो चलिए बनाने के लिए शुरुआत करते हैं क्रिस्पी खस्ता कुरकुरी सी jeera papdi की रेसिपी। तो फटाफट आते हैं किचन में। तो यहाँ सबसे पहले हमें maida छान लेना है। तो यहाँ मैंने कम क्वांटिटी में लिया है, अगर आप ज़्यादा क्वांटिटी में बनाते हैं तो कमेंट बॉक्स में मुझसे पूछ सकते हैं, मैं आपको उसके पूरे इंग्रेडिएंट की लिस्ट बता दूंगी। तो यहाँ हमने maida छान लिया है, साथ में इसमें डाल दिया है रवा। तो रवा ये हमने बिल्कुल बारीक वाला जो होता है वो लिया है। साथ में इसमें पापड़ खार डाल दिया है। पापड़ खार से ये बहुत अच्छे खस्ता बनते हैं। और अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें नमक डाल दिया है, अजवाइन डाल दिया है एक चम्मच और ज़ीरा भी डाल दिया है एक चम्मच। तो छोटे चम्मच से एक चम्मच लिया है और इन सारे इंग्रेडिएंट्स को हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। इसे हम अच्छे से मिक्स कर नहीं करेंगे तो हम जो मोयन डाल रहे हैं गरम तेल का, तो ज़ीरा और अजवाइन जल जाएगी, इसलिए इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो हमने बिल्कुल तेल गर्म किया है, तो मैंने एक बड़ा चम्मच तेल लिया था, उसे अच्छे से गर्म कर लिया, बिल्कुल कड़क गर्म करके ही इसमें डालना है। सिर्फ ऐसे गर्म करके अगर आप डालेंगे तो ये खस्ता नहीं बनेगी। तो इसे हमने अच्छे से हाथ से अभी रब कर लेना है, यानी हाथ से बिल्कुल मसलते हुए इसे मिक्स कर लेना है। इसे जितने अच्छे से आप मिक्स करेंगे उतना अच्छा सारा चीज़ अच्छे से मोयन के साथ मिक्स हो जाएगा और एक लड्डू सा तैयार होगा। अगर लड्डू अच्छे से तैयार होता है तो समझिए हमारा जो मिश्रण है और मोयन है ये परफेक्ट है। अगर नहीं है तो थोड़ा सा तेल आप और गर्म करके ऐड कर लेना है। और जैसे ये सब कुछ मिक्स हो जाता है, थोड़ा थोड़ा पानी डाल के हमें डो तैयार करना है। यहाँ पे पानी थोड़ा ज़्यादा लगेगा हमें, इसलिए ज़्यादा लगेगा क्योंकि हमने इसमें डाल दिया है रवा और रवा पानी सोखता है, इसलिए यहाँ पे हम पानी थोड़ा ज़्यादा बना डालेंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे। तो बहुत टाइट डो नहीं लगाना है हमें, बिल्कुल हल्का थोड़ा सा लूज डो लगाना है क्योंकि हम इसे रेस्ट करने के लिए रखते हैं। तो ये पूरा पानी सोख लेता है और रवा फूल जाता है और इसे जितने अच्छे से मसलेंगे उतने अच्छे से जो रवा है ये फूल जाता है और पूरा पानी एब्जॉर्ब कर लेता है। तो इसे हम हाथ से अच्छे से मसल लेंगे। तो शुरू में इसे एक से दो मिनट तक अच्छे से मसल लेना है और यहाँ हमने अच्छे से इसे मसल कर रेडी कर लिया है। अब यहाँ पे हमें इसे रेस्ट करने के लिए रखना होगा 20 मिनट के लिए। तो हम इसे अच्छे से ढक देंगे और रेस्ट करने के लिए छोड़ देंगे 20 मिनट के लिए। तो हम एक ढक्कन लेते हैं और इसे ढक देते हैं।
तो 20 मिनट के बाद में हम इसे चेक करेंगे। तो यहाँ 20 मिनट के बाद में हमने जब ढक्कन खोला तो यहाँ आप देख सकते हैं डो पूरी तरीके से अच्छे से टाइट सा हो गया है, यानी ये पूरा पानी अच्छे से एब्जॉर्ब कर लिया है। तो अब इसे वापस हम दो मिनट तक अच्छे से मसलेंगे, इसे बिल्कुल चिकना सा डो बनाकर रेडी कर लेना है। तो इसे जितने अच्छे से आप मसलेंगे आपकी पा, पापड़ी जो है वो उतनी अच्छी खस्ता और बिल्कुल एकदम खस्ता टाइप की रहेगी और बिल्कुल क्रिस्पी रहेगी ये। तो इसी तरीके से पापड़ी अच्छे से बनना चाहिए, तो सारे इंग्रेडिएंट को अच्छे से मसलना होगा। तो यहाँ ये अच्छे से रेडी हो गया है डो। अब हमें यहाँ पे इसके तीन डो कट कर लेंगे। तो यहाँ हमने इसकी तीन लोई कट कर ली है। तो डो हमने पहले अच्छे से ढक के रखना है, जब आप एक लोई काटते हैं तो ढक के रखना है बाकी के डो को। और यहाँ पे हम इसकी तैयार करेंगे पतली सी रोटी। जितनी अच्छे से आप पतली सी रोटी तैयार करेंगे उतनी ही पापड़ी अच्छी बनती हैं। तो यहाँ हम पहले रोटी बनाकर रेडी कर लेते हैं। रोटी का जो साइज़ है ये हमें बिल्कुल पतला सा रखना है, मोटा बिल्कुल नहीं रखना है। रोटी बेलते वक्त में हल्का सा थोड़ा टाइट सा लगेगा क्योंकि हमने जो डो है ये बहुत ज़्यादा पतला या लूज़ नहीं बनाया है। तो आप इसकी थिकनेस देख सकते हैं, बिल्कुल पतली सी है। और अभी हमने यहाँ कुकी कटर के हेल्प से बिल्कुल राउंड राउंड शेप कट कर लेना है। या तो आप ढक्कन भी ले सकते हैं राउंड शेप वाला, तो थोड़ा छोटे साइज़ का ही ढक्कन लेना है, बहुत बड़े साइज़ का ढक्कन नहीं लेना है क्योंकि पापड़ी थोड़ी छोटी साइज़ की होती हैं। और यहाँ जब भी आप ये स्टिक होती हैं तो इसे आप आटे में लगा लेना है और फिर काटना शुरू करना है। तो यहाँ हमारी सारी jeera papdi हैं ये कट हो गई हैं। अब इसे फोक से हम यहाँ पे थोड़ा सा प्रिक करेंगे। तो यहाँ पहले जब आप रोटी बनाते हैं तभी भी प्रिक करके आप ये कट कर सकते हैं, या फिर जिस तरीके से मैं कर रही हूँ इस तरीके से भी कर सकते हैं। तो सारी पापड़ी को हमने प्रिक कर लिया है यहाँ पे। तो ये एक साइड में हमने तेल भी गर्म करने के लिए रख दिया था। तो तेल बहुत ज़्यादा गर्म नहीं करना है, बिल्कुल मीडियम फ्लेम पे इसे गर्म करना है। और जब आप पापड़ी डालते हैं तो वापस हमें फ्लेम को थोड़ा कम कर लेना है क्योंकि हमें इसे खस्ता बनाना है, एकदम ऐसी कड़क सी नहीं रहना चाहिए। और जितना अच्छे से आप इसे लो फ्लेम पर फ्राई करेंगे उतनी ही अच्छी खस्ता बनती हैं। तो यहाँ तेल हमने जैसे थोड़ा गर्म सा था हमने पापड़ियाँ डाल दी हैं और यहाँ पे बहुत ओवर क्राउड नहीं करना है पापड़ियों का हमें। तो पापड़ियों को इसी तरीके से हम दोनों साइड से गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेते हैं। तो यहाँ आप देख सकते हैं ये हल्के हल्की सी गोल्डन ब्राउन हो गई हैं। तो हम इसे पलट देंगे, दोनों साइड से अच्छे से इसे क्रिस्प होने तक के फ्राई कर लेते हैं। तो फिर यहाँ पे आप देख सकते हैं धीरे धीरे इसे पूरी अच्छे से क्रिस्प हो गई हैं। तो हम इसे थोड़ा सा और पलटेंगे और बिल्कुल हल्का सा कलर आने देंगे और इसके बाद इसे हम निकाल लेते हैं। तो यहाँ आपको एक चीज़ का और ध्यान रखना होगा, जब आप इसे फ्राई करते हैं तो इसे मीडियम टू लो फ्लेम पर ही फ्राई करें, हाई फ्लेम बिल्कुल नहीं करना है। अगर आपने हाई फ्लेम की तो ये अच्छे से खस्ता नहीं बनेगी। और जब ये फ्राई हो जाती हैं तो इसे किसी छन्नी पे निकाल लेना है, क्योंकि इसका जो एक्स्ट्रा तेल है वो पूरी तरीके से निकल जाना चाहिए। तो इसीलिए हम इसे बिल्कुल एक छन्नी पे निकाल लेंगे, जिससे पानी, जिसका तेल है वो पूरा निकल जाएगा। और बाकी की बची हुई पापड़ियों को भी इसी तरीके से फ्राई कर लेते हैं। तो पापड़ियाँ यहाँ पे अच्छे से ठंडी हो गई थी, हमने इसे एक बाउल में निकाल लिया है। और यहाँ आप देख सकते हैं ये बहुत अच्छे से गोल्डन ब्राउन सा कलर आ गया है। आप चाहे तो इससे बहुत कम कलर भी ला सकते हैं। तो अगर आइए आपकी चॉइस है, आपको किस तरीके का इसे एकदम वाइट से रखना है या थोड़ा सा इस तरीके से हल्का सा कलर आना चाहिए, तो बेस्ट रहेगा कि इस तरीके से कलर आ जाए, तो क्योंकि ये बहुत अच्छी खस्ता बन जाती हैं और एकदम कुरकुरी सी रहती हैं। तो ऐसी ही रेसिपीज़ के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन की बेल प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें। तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye and thank you for watching.